दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सेक्शन 88 ऑफ IPC की। सेक्शन 88 ऑफ IPC में दिया गया है कि ऐसा कोई भी कार्य जो ऐसे किसी व्यक्ति के द्वारा किया जाए जो सामने वाले व्यक्ति की हानि होगी, ये बात पक्की रहती है, लेकिन उसकी मृत्यु होगी ये उसका इंटेंशन नहीं रहता है, लेकिन वो व्यक्ति ऐसा कोई कार्य करे या ऐसी कोई बात कहे जिससे कि सामने वाले व्यक्ति को हानि होगा लेकिन उसकी मृत्यु नहीं होगी, और ऐसी बात करने में या ऐसा कार्य करने में सामने वाले व्यक्ति की सहमति भी ज़रूरी है। तो ऐसा जब कार्य या ऐसी कोई बात कही जाती है या ऐसा कोई कार्य किया जाता है तो उसे अपराध नहीं माना जाएगा। तो सेक्शन 88 ऑफ IPC में दिया गया है कि अगर किसी व्यक्ति के द्वारा सामने वाले व्यक्ति को ऐसी कोई बात कही जाए या उस पर ऐसा कोई कार्य किया जाए जिससे कि उसे हानि हो, नुकसान हो, लेकिन जो व्यक्ति ये कार्य कर रहा है उसे उसका ये इंटेंशन नहीं है कि इससे उसकी मौत हो जाए, और सामने वाला जो व्यक्ति है उसे भी पता है कि इस कार्य से हानि होगी और वो इस कार्य को करने में या इस बात को कहने में अपनी सहमति दे, तो ऐसा अपराध अपराध नहीं माना जाएगा।